इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से जरूर पूछें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवाई का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Vagad's Khadi गुलाब और शहद हर्बल बॉडी वॉश शरीर को गहराई से साफ कर सकता है। गुलाब की खुशबू मन को आराम देती है और त्वचा को कोमल और नमीयुक्त बनाती है। ये त्वचा को प्राकृतिक और स्वस्थ चमक बनाए रखने में मदद कर सकता है। चलिए जानते हैं इसके कुछ फायदों के बारे में। एक, ये बॉडी वॉश पैराबेन मुक्त है और शरीर को साफ करने में मदद कर सकता है। दो, इस कंडीशनर में ग्लिसरीन की मौजूदगी त्वचा को नमी देने और शुष्क त्वचा की स्थिति को प्रबंधित करने में मदद कर सकती है। तीन, शहद में एंटीऑक्सीडेंट गुण होते हैं जो त्वचा की क्षति को प्रबंधित करने में मदद कर सकते हैं, जिससे त्वचा स्वस्थ, चिकनी और चमकदार बनी रहती है। चार, शहद एक प्राकृतिक एक्सफोलिएटर है, इसलिए शहद के नियमित उपयोग से शुष्क, बेजान त्वचा और नीचे की नई त्वचा कोशिकाओं को प्रबंधित करने में मदद मिल सकती है। पाँच, गुलाब में कसैले और जीवाणुरोधी गुण होते हैं और ये तैलीय और मुहासे प्रवण त्वचा के प्रकारों के लिए उपयुक्त है। छह, गुलाब के अर्क में विटामिन सी प्रचुर मात्रा में होता है, जो कोलेजन को उत्तेजित करने में मदद कर सकता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जरूर लाइक करें। साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें।